विज्ञान से जुड़ी नवीनतम वीडियो को देखने के लिए चैनल की सदस्यता लेना ना भूलें और विज्ञान से संबंधित सभी वीडियो पर जानकारी लेने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएँ।
नमस्कार, बुलेटिन कोविड 19 में आप सबका स्वागत है और आपके साथ मैं हूँ शहनाज रजा। भारतीय आयुर्विज्ञान अनुसंधान परिषद यानी ICMR ने यह स्पष्ट कर दिया है कि देश के कुछ राज्यों में कोरोना के मामलों में जो बढ़ोतरी देखी जा रही है, वो म्यूटेंट स्ट्रेन की वजह से नहीं है। ICMR के महानिदेशक बलराम भार्गव के मुताबिक महाराष्ट्र समेत कुछ राज्यों में पिछले कुछ दिनों में कोविड 19 के मामलों में तेजी देखने को मिली है, लेकिन इस तेजी का म्यूटेंट स्ट्रेन एन चार सौ चालीस के और ई चार सौ चौरासी क्यू के साथ सीधा संबंध नहीं है। ऐसा भी नहीं है कि ये दोनों स्ट्रेन सिर्फ भारत तक ही सीमित है, दूसरे देशों में भी ये स्ट्रेन पाए गए हैं। यहाँ तक कि भारत के लिए भी ये स्ट्रेन नए नहीं हैं। इससे पहले भी कुछ राज्यों में इन स्ट्रेन के मामले देखे गए हैं। ई चार सौ चौरासी क्यू स्ट्रेन इससे पहले मार्च और जुलाई के महीने में महाराष्ट्र में पाया जा चुका है और एन चार सौ चालीस के म्यूटेशन पिछले साल मई से सितंबर के बीच तेलंगाना, आंध्र प्रदेश और असम में तेरह अलग-अलग मौकों पर रिपोर्ट किया जा चुका है। इसलिए महाराष्ट्र में हाल ही में कोरोना के बढ़े मामलों को इनसे जोड़कर नहीं देखा जा सकता है। केंद्र सरकार के मुताबिक मौजूदा स्थिति की लगातार निगरानी की जा रही है और जैसे ही इस बारे में वैज्ञानिक प्रमाण मिलते हैं उन्हें लोगों के सामने रखा जाएगा। कोरोना वैक्सीन को लेकर दुनिया भर में रिसर्च चल रही है। दो अलग-अलग हुए अध्ययनों में फाइजर और एस्ट्राजेनेका के टीकों की एक खुराक ही कोविड 19 के खिलाफ असरदार पाई गई है। पहली स्टडी इजराइल में हुई है, जहां फाइजर बायोएनटेक की वैक्सीन की एक खुराक देने के बाद 15 से 28 दिन के बीच कोविड 19 के खिलाफ पचासी फीसदी तक इम्यूनिटी पाई गई। ये आंकड़े इजराइल के शेबा मेडिकल सेंटर में 9,109 स्वास्थ्य कर्मियों के टीकाकरण के बाद किए गए अध्ययन पर आधारित हैं। ये स्टडी लैंसेट मेडिकल जर्नल में छपी है। कुछ इसी तरह की खबर एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन के बारे में भी है। एक स्टडी के मुताबिक एस्ट्राजेनेका ऑक्सफोर्ड की वैक्सीन की सिर्फ एक खुराक कोरोना के लक्षणों से छिहत्तर फीसदी तक सुरक्षा देती है। ये सुरक्षा टीका लगवाने के 22 दिन के बाद मिलती है। ये स्टडी यूके में हुए टीकाकरण अभियान से मिले आंकड़ों पर आधारित है। हालांकि इस अध्ययन की समीक्षा की जानी अभी बाकी है।
भोपाल के भारतीय विज्ञान शिक्षा एवं अनुसंधान संस्थान यानी
IISER के वैज्ञानिकों ने एक ऐसा सिस्टम विकसित करने का दावा किया है।
जो भीड़ भाड़ वाली जगहों पर इस बात का पता लगा सकता है कि वहाँ पर सोशल डिस्टेंसिंग का पालन हो रहा है या नहीं। इतना ही नहीं, इस सिस्टम के ज़रिए भीड़ में मास्क ना लगाने वालों की भी पहचान की जा सकती है। क्राउड एंड मास्क नाम का ये सिस्टम आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर आधारित है। इसमें उच्च क्वालिटी के कैमरे को माइक्रोचिप कंप्यूटर और बैटरी के साथ जोड़ा गया है। इस सिस्टम की खासियत यह है कि अगर लोगों ने मास्क नहीं पहना है या उनके बीच में पर्याप्त दूरी नहीं है तो ये तुरंत अलर्ट कर देता है और इसमें पहले से रिकॉर्ड की गई आवाज बजने लगती है कि लोग दूरी बनाए रखें और मास्क पहनें।
Now this device has a camera and an embedded, uh, so you can see the camera here, and there is an embedded computer inside. You can see the ports, several ports here, and then a speaker. So the speaker sound will come from this port. Okay, and what it does is it will take some pictures and videos and then do some data analysis like image processing, which is based on artificial intelligence and machine learning, and accordingly it will detect if the students are wearing mask or not, and also if there is at least 3 feet distance between two persons. If not, then it will send a signal to the speaker and it will generate an alarm.
इस सिस्टम की मदद से दूर से बैठकर ही कोरोना से जुड़ी गाइडलाइंस का पालन करवाया जा सकता है। वैज्ञानिक इस सिस्टम को आम लोगों के इस्तेमाल के लिए देने की योजना पर काम कर रहे हैं। तो आज के इस अंक में बस इतना ही। बुलेटिन कोविड 19 के अगले अंक में हम फिर हाजिर होंगे। आप सबसे अनुमति लेने से पहले एक विनम्र अनुरोध, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, आविष्कार और नवाचार जगत के विश्वसनीय कार्यक्रमों को देखने के लिए अपने मोबाइल पर India Science ऐप अवश्य डाउनलोड करें। एक बात और, देश का अपना विज्ञान चैनल India Science टीवी अब फेसबुक, ट्विटर, यूट्यूब, लिंक्डइन और इंस्टाग्राम पर भी उपलब्ध है। हमारे कार्यक्रमों के बारे में आप अपने फीडबैक एवं सुझाव हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल पता है feedback at India science dot in. इसी के साथ अपना ख्याल रखिए और हमें दीजिए तब तक के लिए इजाजत। नमस्कार।